Namskar dosto, मैं Sameer digital power YouTube channel में हार्दिक स्वागत करता हूं। बहुत से दोस्तों का कमेंट आ रहा था जो Bihar BEd common entrance test है उसका रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट आने के बाद काउंसलिंग के लिए आप अप्लाई करके बताइए। तो मैं आपको इस video में कंप्लीट प्रोसेस के साथ काउंसलिंग की प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा और काउंसलिंग के लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन से, ये भी मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना होगा और वेबसाइट पे काउंसलिंग से संबंधित कुछ बातें बताई गई है। यहाँ पे आपको इन बातों को ध्यान में रख के ही आप काउंसलिंग करने के जो अप्लाई का प्रोसेस है उसको करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप अपने पास अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर रखेंगे और यहाँ पे your first hand list of college with preference, यानी पहले आपको अपना प्रेफरेंस दे देना है कि इस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। उसके बाद आपका प्रेफरेंस लेने के बाद आपका पेमेंट होगा। पेमेंट डन होने के बाद आपको कोई रिफंड नहीं दिया जाएगा। और उसके बाद बताया गया है कि आप कंफर्म हो जाए कि जो भी यहाँ पे दिया गया है सबमिट करने के बाद काउंसलिंग का जो फॉर्म है उसमें आप किसी प्रकार का कोई चेंजेज नहीं करेंगे, ये जानकारी यहाँ पे दिया गया है। अधिक जानकारी के लिए जो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसको भी आप पढ़ सकते हैं। इसमें पूरी जानकारी दिया गया, पेमेंट करने का प्रोसेस भी दिया गया है। सबसे पहले आपको अपना काउंसलिंग फॉर्म फिलअप करना है। फिलअप करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको यूजर लॉगिन का यानी साइन इन का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। साइन इन पे यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है, यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है, उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। आप सक्सेसफुल लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद जो भी यहाँ पे आपका नाम होगा, नाम शो करा दिया जाएगा, आप लॉगिन हो चुके हैं। उसके बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले आप अपने फॉर्म का क्लिक करके प्रीव्यू देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ व्यू पे क्लिक कर कर आप देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं मैंने अपना जो फॉर्म फिलअप किया था वो पूरा प्रीव्यू यहाँ पे आपको मिल जाएगा। फिर से आपको होम पे क्लिक करना है या डायरेक्ट डैशबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे आपको आता है कॉलेज प्रेफरेंस पेमेंट का ऑप्शन। उससे पहले आपको सबसे पहले जो होगा वो यहाँ पे आपको registration for choice filling and preference of college का क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे अब आप ऐड करने का आएगा ऑप्शन ऐड कॉलेज का, यहाँ पे आप ऐड कीजिएगा, ऐड पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे अब आपको बताया जाएगा कि आपको यहाँ पे 12 कॉलेज सेलेक्ट करनी है।
जिसमें से आपको पाँच कॉलेज जो होगा कम से कम पाँच कॉलेज सेलेक्ट कर पाएंगे और अधिकतम आप बारह कॉलेज सेलेक्ट कर पाएंगे। जो भी यहाँ पे माइनॉरिटी अप्लीकेंट्स होंगे वो कम से कम एक कम से कम एक आपको माइनॉरिटी कॉलेज सेलेक्ट जरूर करना है। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, सबसे पहले यहाँ पे यूनिवर्सिटी पे क्लिक करना है। किस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, कॉलेज का प्रेफरेंस देना चाहते हैं, यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा। जैसे मैं फर्स्ट प्रेफरेंस बाबा भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर को देने वाला हूँ, सेलेक्ट करेंगे। कॉलेज इसके अंतर्गत जितने भी होंगे सभी कॉलेजों का लिस्ट यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाएगा। सभी कॉलेजों को आप बारीकी से देख लीजिएगा, इस पे मेंशन किया हुआ होगा कि ये गवर्नमेंट कॉलेज है, कॉन्स्टिट्यूटेड कॉलेज है या फिर ये प्राइवेट कॉलेज है, यहाँ पे आपको मेंशन किया होगा। ध्यान रखें इसमें प्राइवेट कॉलेज, कॉन्स्टिट्यूटेड कॉलेज और गवर्नमेंट कॉलेज आपको सेलेक्ट करने होंगे। सेलेक्ट करने के लिए जो भी यहाँ पे आपको फर्स्ट प्रेफरेंस देना चाहते हैं उस कॉलेज को सेलेक्ट करेंगे, ऐड टू लिस्ट पे क्लिक करेंगे। देख सकता है मैं ऑलरेडी बारह कॉल यहाँ पे कॉलेज का सिलेक्शन कर चुका हूँ, मैं इससे ज़्यादा सिलेक्शन नहीं कर सकता हूँ। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बारह कॉलेजों का जो सिलेक्शन है वो मैं यहाँ पे किया हुआ हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे बारह कॉलेज सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको कोई कॉलेज गलत सेलेक्ट हो जाता है तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, या किसी कॉलेज का प्रेफरेंस चेंज करना चाहते हैं तो उसको आप चेंज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मुझे यहाँ पे कॉलेज चेंज जो करने हैं वो फर्स्ट प्रेफरेंस मुझे दूसरा कॉलेज देना है, तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रॉल हो रहा है, पाँच नंबर को हम चाहें तो एक नंबर पर कर देंगे, एक नंबर पे हो गया है। इस तरह से आप करेंगे, या एक नंबर को जो हम चाहें तो इसको हम फिर से स्क्रॉल करके पाँच नंबर पे इसको ला सकते हैं। ऐसे आप कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कीजिएगा, सेव वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपका सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद अब आपको यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ से आप क्लिक करके आप अपना प्रीव्यू चेक कर लीजिएगा, कॉलेज किस कॉलेज को फर्स्ट प्रेफरेंस दिए हैं, किस कॉलेज को आप लास्ट प्रेफरेंस दिए हैं, कौन कौन सा प्रेफरेंस दिए हैं। उसके बाद इसको प्रिंट करने के लिए आप प्रिंट पे क्लिक कर सकते हैं या डायरेक्ट यहाँ डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद अब आपको पेमेंट वाला ऑप्शन आएगा। देख सकते हैं यहाँ पे कॉलेज प्रेफरेंस पेमेंट का, तो यहाँ पे अब आपको कॉलेज प्रेफरेंस पेमेंट पे क्लिक करना है। पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपका डिटेल्स शो होगा। यहाँ से आपको सात सौ पचास रुपये पे करने होंगे।
यहाँ पे पेमेंट वाला ऑप्शन पे आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना है। यहाँ से अब आपको पेमेंट कैसे करना चाहते हैं, credit card, debit card, SBI net banking या अदर नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड से क्लिक करता हूँ, यानी डेबिट कार्ड से मैं पेमेंट करूँगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे आपको जो होंगे वो तीन सात सौ पैंसठ रुपये इकतीस पैसे चार्ज किए जाएंगे। प्रोसीड टू पे का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे लोडिंग हो रहा है पेज, थोड़ा वेट करना है। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, आपको जो भी चार्जेज होंगे यहाँ पे आपको फिल करने होंगे, ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। पे नाउ के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आपको वेट करना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा, देखने के लिए आपको मिल भी जाएगा कि आप यहाँ पे आपका जो भी यहाँ पे नाम होगा वो नाम आपको शो हो जाएगा, आपका मोबाइल नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पे सात सौ पैंसठ रुपये इकतीस पैसे चार्ज आपको फिल करना होगा। यहाँ पे पे यूजिंग कार्ड का ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आपको अपना कार्ड नंबर डाल देना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे कार्ड एक्सपायरी डेट, यहाँ पे कार्ड होल्डर का जो नाम होगा नाम, यहाँ पे सीवीवी नंबर डाल देना है। उसके बाद पे जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। मैं पूरा डिटेल्स फिल कर लेता हूँ, उसके बाद पे करके मैं आपको दिखाता हूँ। पेमेंट जैसे ही सक्सेसफुल होगा आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा, your online application has been successful submitted. नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे आपको मिलेगा बैक टू माई एप्लीकेशन का, क्लिक करेंगे। अब आप होम पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा इंटरफेस। यहाँ पे एडिट या व्यू यहाँ पे आप देख सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे अब आपको मिल जाएगा देखने के लिए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं अपना, जैसे आप दूसरा कोई कोर्स सेलेक्ट करना चाहते हैं, बी एड से शास्त्री हैं करना चाहते हैं, तो इसमें से आप चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज इसको आप छोड़ सकते हैं। अब आपका अप, अब जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप अपना प्रीव्यू देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप अपना प्रीव्यू देख सकते हैं, क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ से अपना प्रीव्यू मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से फिर से आपको नीचे स्क्रॉल, यहाँ डैशबोर्ड पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कॉलेज प्रेफरेंस जो पेमेंट है इसमें आपको सक्सेसफुल पेमेंट सक्सेसफुल दिखा देगा। अब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब आपको वेट करना है। आगे की क्या प्रक्रिया होगी मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा। तो मिलते हैं नए अपडेट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।